नमस्कार दोस्तों, ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel Dhairya study point पे स्वागत है। पिछली वीडियो में पार्ट वन में अपन ने काफ़ी कुछ डिस्कस कर लिया था जनरल हिंदी का पार्ट वन, या यदि आपने नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां पर जाकर आप देख सकते हो। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दो क्वेश्चन उसमें देख लिए थे, तीसरा क्वेश्चन अपन देखने वाले हैं। निम्नलिखित शब्दों के संधि विच्छेद कीजिए। ठीक है, अपन को संधि विच्छेद करना है। तो चार दे रखे हैं, उनमें से शायद आपके है ना जो दो करने होंगे वो उसी में बता दिया जाएगा। ठीक है, आपका जो क्वेश्चन होगा उसमें बता दिया जाएगा कितने इसमें से करने हैं। ठीक है, तो पहला है उन्नयन। ठीक है, तो उन्नयन का संधि विच्छेद क्या होगा, यहाँ पर देखो वो आंसर भी दे रखा है, उद प्लस नयन, कौन सी संधि है, व्यंजन संधि है। ठीक है, दूसरा है गवेंद्र। गवेंद्र यानी किसी भी शब्द के ऊपर यदि एक मात्रा दे रखी है तो वो क्या, कौन सी संधि होती है, गुण संधि। और जिस शब्द के ऊपर दो मात्रा हो तो वो वृद्धि संधि होती है। ऐसा अपन है ना जो ट्रिक लगा के बताते हैं। ठीक है, तो इसका संधि विच्छेद क्या होगा, यहाँ पर दे रखा है देखो, गौ प्लस इंद्र, गौ प्लस इंद्र कौन सी संधि है, गुण संधि है। ठीक है, इसके बाद में विधायक, इसकी संधि क्या होगी, विदयी प्लस अक, कौन सी संधि है, अयादि संधि है। ठीक है, तो यहाँ तक आपको क्लियर हो रहा होगा। इसके बाद में घ देखोगे तो स्वागत, सु प्लस आगत, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, तो बार बार आता रहता है। कौन सी संधि है, यण संधि। ठीक है, अब एक विशेष इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि यदि आपको ये शब्द न दे तो संधि से दो अंकों के क्वेश्चन तो आने हैं। ठीक है, संधि से दो अंकों का क्वेश्चन तो बना के देगा, वो ऐसे भी बनाकर दे सकता है कि संधि किसे कहते हैं, या ऐसे भी बनाकर दे सकता है संधि और समास में अंतर बताइए। ऐसा क्वेश्चन 2020 में आया हुआ है, स्क्रीन पर दिख रहा होगा आपको, ये 2020 के पेपर से लिया गया स्क्रीनशॉट है। तो इसमें आप देख रहे हो संधि और समास में अंतर बताइए, तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन उठा सकता है। तो संधि किसे कहते हैं, समास किसे कहते हैं, इनकी जो परिभाषा है वो भी याद करके आप जाना। ठीक है, तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। चौथा क्वेश्चन देख रहा हूँ, चौथा क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों का सामासिक विग्रह करते हुए समास का नाम लिखिए। ये भी दो अंकों का क्वेश्चन आने वाला है। तो इसका अपन है ना जो समास विग्रह करना है अपन को, शब्द रखा है चंद्र बदन। ठीक है, चंद्रमा के समान बदन। ठीक है, इसका जो आंसर भी मैंने लिख रखा है यहाँ पर देखो, चंद्रमा के समान बदन, बदन का मतलब क्या होता है, शरीर। इसमें कौन सा समास है, कर्मधारय समास है। ठीक है, इसके बाद में कामचोर, काम से जी चुराने वाला, कौन सा समास है, तत्पुरुष समास है। ठीक है, तत्पुरुष समास में भी अपादान तत्पुरुष समास है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर ग वाला देख रहे हो, आमरण। आमरण का मतलब रुको एक मिनट, यानी इसका जो समास विग्रह करोगे तो मरण तक यानी मृत्यु तक, इसमें कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास है, ठीक है। इसके बाद में तिरंगा, तिरंगा का तीन रंगों वाला, ठीक है, जिसमें संख्या को प्रदर्शित किया जाए वो कौन सा समास होता है? द्विगु समास, या फिर इसमें एक समास हो रहा होता है बहुव्रीहि समास, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इसमें से भी वो क्वेश्चन किस प्रकार दे सकता है? समास से संबंधित क्वेश्चन बना के दे सकता है वो, कि समास किसे कहते हैं, ठीक है। तो ऐसे भी क्वेश्चन बना के दे सकता है और ये शब्द भी आपको दे सकता है, ठीक है। तो बढ़िया तरीके से क्लियर हो रहा होगा। इसके बाद में देखो पांचवा, निम्नलिखित शब्दों में से उपसर्ग या प्रत्यय पृथक करके लिखिए, ठीक है। तो ये शब्द दे रखे हैं, इनमें से अपन को बताना है, एक तो इन शब्दों को अलग करना है और इसमें यह बताना है कि उपसर्ग किस में है और प्रत्यय किसमें है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अलविदा, अलविदा का आंसर क्या होगा? दो स, दो शब्द इसमें निकलेंगे, अल प्लस विदा। अल क्या है यहाँ पर? यहाँ पर अल है ना जो उपसर्ग है, ठीक है। उपसर्ग क्या होता है? किसी शब्द के पहले लगता है, और ये क्या है? शब्द है, तो इसके पहले लग गया अल, ठीक है। दूसरा है व्यायाम, इसका क्या होगा? We plus आयाम, ठीक है। तो ये क्या है? उपसर्ग है, ठीक है, शब्द के पहले लग गया, और आयाम है ना एक प्रकार का शब्द है। इसके बाद में विषैला, विष प्लस एला, क्या है? विष प्लस एला, ठीक है। इसके बाद में मनु, ये यहाँ पर देखो मानव, मानव का क्या हुआ? मनु प्लस ए, ठीक है। तो मनु तो शब्द ही है और ए क्या है? एक प्रकार से प्रत्यय है, ठीक है। तो यहाँ से या तो इस प्रकार देगा और या फिर वो ये दे सकता है कि उपसर्ग किसे कहते हैं या प्रत्यय किसे कहते हैं, या इस प्रकार क्वेश्चन दे सकता है कि उपसर्ग और प्रत्यय में अंतर बताइए, ठीक है। तो मोटी-मोटी चीज़ें तो आपको याद होनी चाहिए, तो आप इनकी परिभाषा भी याद कर लेना, ठीक है। क्वेश्चन आया हुआ है। इसके बाद में छठा है, नीचे लिखे वाक्यों को शुद्ध करके पुनः लिखिए, ठीक है। ये क्वेश्चन आने वाला है चार नंबर का, ठीक है। चारों के चारों ही करने पड़ेंगे, ठीक है। तो पहला है, उसे लगभग शत प्रतिशत अंक मिले, ठीक है। तो इसमें जो शब्द दे रखे हैं ना वह अशुद्ध है, और तो अपन को जो शुद्ध करना है। तो जो सत होता है ना उसके पहले है ना कभी भी लगभग नहीं लगता है, शत प्रतिशत ही लगता है, उसमें सत ही लगता है, इसके पहले है ना जो ये शब्द नहीं लगता, ठीक है। तो आप वाक्य सही तरीके से बन जाएगा, उसे शत प्रतिशत अंक मिले, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर दूसरा देखो कि माँ दही जमा रही है, ठीक है।
तो दही, दही को क्या जमाया जाता है क्या? दही थोड़ी जमता है, दूध जमता है, दूध को जमाया जाता है वो तो, दही तो पहले जमा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आएगा? माँ दूध जमा रही है, ठीक है, तो बिल्कुल शुद्ध रूप हो जाएगा इसका। गवाड़ा, सविता ने आज एक सोने का हार खरीदा। सविता ने आज एक सोने का हार खरीदा। तो यहाँ पर जो देखो इसको शुद्ध बनाओगे ना आप, तो यहाँ पर ये जो एक है ना, इसको हटा दो, ठीक है। यहाँ पर क्या लगाओ, क्या वाक्य बनेगा अब? सविता ने आज सोने का हार खरीदा, ठीक है, तो ये एक हट जाएगा। इस प्रकार आपको है ना जो शुद्ध बनाना है वाक्य को। यहाँ पर देखो, वह विलाप करके रोने लगी, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा कि विलाप और रोना ये एक दूसरे के पर्यायवाची तो हैं, ठीक है। विलाप का मतलब भी रोना होता है और रोने का मतलब भी रोना ही होता है। तो इस शब्द को आप अपना हटा देंगे ना तो फिर वाक्य सही बन जाएगा अपन का। तो वह विलाप कर, विलाप करने लगी, कैसे वाक्य बनेगा? वह विलाप करने लगी। तो सा, सारे वाक्यों को देख लेते हैं। देखो, उसे शत प्रतिशत अंक मिले, माँ दूध जमा रही थी रही है, और सविता ने आज सोने का हार खरीदा और वह विलाप करने लगी, ठीक है। तो इस प्रकार अपन को शुद्ध रूप बनाना है। इसके अलावा भी वो आप वाक्य दे सकता है, तो आपको एडजस्ट करना होगा कि सही है वाक्य या क्या अपन इसमें परिवर्तन कर सकते हैं, ठीक है। तो सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों के तीन तीन पर्यायवाची शब्द लिखिए, दो अंकों का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो इनके है ना पर्यायवाची लिख देते हैं। अमृत, अमृत का मतलब क्या होता है? देखो यहाँ पर तीन तीन शब्द लिखने हैं, सुधा, सोम, पीयूष, ठीक है। इसके बाद में कबूतर, तो इसका पर्यायवाची होगा रक्तलोचन, कपोत, हारित, ठीक है। इसके बाद में समुद्र, तो समुद्र जिस जल, जल का जो पर्यायवाची है उसके है ना जो धी लगा दो, क्या लगा दो? ये, ये लगा दो धी, वो है ना जो समुद्र का पर्यायवाची बन जाएगा। तो जल, इसके धी लगा दिया, जलधि, ठीक है। पयोधि, तोयधि, ठीक है। तोय का मतलब क्या होता है? पानी। पय का मतलब क्या होता है? पानी। जल का मतलब क्या होता है? जल। तो इसके धी लगा दिया इन्होंने, ठीक है। तो इस प्रकार आपको लिखना है। इसके बाद में कामदेव, इसका पर्यायवाची क्या होगा? मदन, मनोज, अनंग, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। इसके बाद में आठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित अशुद्ध शब्दों को शुद्ध करके पुनः लिखिए, ठीक है। तो आपको कुछ वो शब्द देगा दस, उनमें से शायद है ना जो आपके आपको पाँच भी लिखवा सकता है उसको शुद्ध करके, ठीक है। तो वो तो पर्सन पर डिपेंड करेगा, लेकिन दो अंकों का ही आएगा ये, ठीक है। अब है ना जो अपन कर लेते हैं, मैं दस शब्द यहाँ पर लेकर आया हूँ। तो पहला है त्योहार, ठीक है। तो इसका जो शुद्ध शब्द होगा वो क्या होगा? एक मात्रा आएगी, त्योहार, ठीक है, ये हो जाएगा शुद्ध शब्द, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर क्या दे रखा है? अहिल्या, ठीक है, तो इसका क्या होगा? अहल्या, ठीक है, शुद्ध शब्द क्या होगा? अहल्या। ये इसके है ना जो एक की मात्रा नहीं लगी, अहिल्या हो जाएगा, ठीक है। तो दो शब्दों का अपन ने देख लिया, आंसर में भी लिख रखा है, वहाँ पर बता दूंगा मैं। यहाँ पर दे रखा है रचयिता, ठीक है, तो ये कैसे क्या होगा? रचयिता, ठीक है, ऐसे बनेगा, ठीक है। इसका शुद्ध शब्द क्या होगा? ये होगा। इसके बाद में कवित्री, ठीक है, तो इसका मैं दिखा देता हूँ आपको। हमने कहाँ तक कर लिया शुद्ध शब्द देखो, त्योहार, अहल्या, रचयिता, कवयित्री, ठीक है, इस प्रकार आएगा। इसके बाद में आप देखोगे पूजनीय, ठीक है, इसका क्या होगा? पूजनीय, ठीक है। एक बार आप पूरे पूरे को पढ़ लो, उसके बाद में वहाँ पर देख लेंगे, बार बार स्लाइड बदलना नहीं पड़ेगा। उपलक्ष्य, ठीक है, उपलक्ष्य, तो इसको क्या बनेगा? ये जो है ना श, ये आधा हो जाएगा यहाँ पर। इसके बाद में जिजमान, जिजमान, जिजमान कोई शब्द थोड़ी होता है, यहाँ पर क्या बनेगा? यहाँ पर शब्द बनेगा, ये देखो, पूजनीय, उपलक्ष्य, यजमान बनेगा, ठीक है, जजमान कोई शब्द नहीं होता, यजमान। और मूर्छा का क्या बनेगा? मुच्छा, ठीक, इस प्रकार आएगा। इसके बाद में हमने शब्द देखा, ठीक है, तो इसका आप देख लिया। अनुदित, इसमें क्या होगा कि ये जो नु है ना, इसके बड़ा ऊ की मात्रा लग जाएगी, ठीक है, लग जाएगी, अनुदित, ठीक है, तो बड़े ऊ की मात्रा लग जाएगी। मानवीयकरण है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या आने वाला है देख लेते हैं, क्या दिक्कत है। दो शब्द अपन आगे देखेंगे, ठीक है, मानवीयकरण और पुरस्कार, ठीक है, तो इसको देख लेते हैं शुद्ध शब्द क्या है इसका। देखो यहाँ पर दे रखा है अनुदित, मानवीकरण है, ठीक है, और पुरस्कार, इस प्रकार आ, ये तो आता ही रहता है। तो मैंने दस शब्द है ना जो आपको बता दिए हैं शुद्ध करके। इसके बाद में आपका पल्लवन भी आता है चार अंकों का, ठीक है, तो चार अंकों में इस प्रकार ये है। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। इस तो इसका पलवन क्या होगा, बार बार सुनते रहते हो। जब वह जब व्यक्ति अपने मार्ग से भटक जाता है, यानी जब व्यक्ति अपने लक्ष्य से भटक जाता है, मार्ग से भटक जाता है, तो दुखी या पछतावा ही शेष रह जाता है, ठीक है। यानी जब व्यक्ति अपने मार्ग से भटक जाता है ना, तो उसके पास में पश्चाताप ही रह जाता है, सोचता ही रह जाता है, ठीक है। तो ये वाक्य तो आप बार बार सुनते रहते हो। इसके बाद में लघुता से प्रभुता मिले, प्रभुता से प्रभु दूर, ठीक है। इसके बाद में ये देखो इसका पल्लवन भी है। जो व्यक्ति अपने जीवन में जितना विनम्र होता है वह उतना ही अपने जीवन में आगे बढ़ता है, ठीक है। जो व्यक्ति अपने जीवन में विनम्रता का व्यवहार करता है वो आगे बढ़ता ही जाता है। लेकिन विनम्रता देखो, इस ये जो टाइम चल रहा है ना, इसमें ज़्यादा विनम्र रहना भी गलत बात है, क्योंकि फिर आपका शोषण शुरू हो जाता है लोगों द्वारा, ठीक है। तो अपने अनुसार एडजस्ट कर लीजिएगा ये चीज़ें। अब वाक्य में आज ये प्रासंगिक नहीं है ये चीज़ें, क्योंकि मान लीजिए सौ लोगों में से पाँच लोग विनम्र हैं और पचानवे लोग क्रूर है, तो एक ना एक टाइम ऐसा आएगा कि आपको भी क्रूर बनना पड़ेगा, यदि फिर वहाँ पर सर्वाइव ही नहीं कर पाओगे। तो ये चीज़ें हैं ना जो हमने देखी हैं। तो आप कर्म कर सकते हो, बस विनम्र रह सकते हो, लेकिन इतना विनम्र नहीं रहना है कि आपको आपका शोषण हो जाए। लेकिन जिस व्यक्ति के अंदर अहंकार होता है वह अपने जीवन में अधिक प्रसिद्धि नहीं प्राप्त करता है, ठीक है। तो जिसके अंदर अहंकार आ जाए, अहंकार नहीं आने देना अपने अंदर, ठीक है। जीवन में कभी भी कुछ भी मिले, कुछ भी आप प्राप्त करें, तो अहंकार नहीं आना चाहिए, मदद करते रहो, ठीक है। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। तो आज की क्लास में इतना ही। आशा करता हूँ आपको क्लास अच्छी लगी होगी। इसके अंदर आपको है ना जो पत्र भी आने वाला है, ठीक है, ज्ञापन भी आने वाला है, और आपके जो निबंध आने वाले हैं उनमें भी आप आसानी से कर सकते हो। तो छत्तीस अंक लाना ज़्यादा हार्ड काम नहीं है, बढ़िया तरीके से करके आओगे। उसमें है ना जो गद्यांश आपके दे रखे हैं, तो ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए सारी की सारी चीज़ें, ठीक है। तो चिंता लेने की बात नहीं है। आपका कल का एग्जाम है, तो सभी को ऑल the best, बढ़िया करके आना, हैंड राइटिंग थोड़ी अच्छी करके आना, आप पास हो जाओगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आप तो इंग्लिश की इंग्लिश के लिए टेंशन करना, ठीक है, इंग्लिश में क्या करना है। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ। यदि वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ, बेल आइकन को दबा के जाओ। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.